किसान साथियों, ये है Powertrac Euro 50 next series का tractor, सुपर मैक्स tractor है, power steering top model tractor है। आज मैं आपको इस वीडियो में इस tractor की पूरी टेक्निकल इन्फॉर्मेशन और डिटेल बताऊंगा। किसान साथियों, ये tractor 50 एचपी प्लस कैटेगरी का tractor है, मतलब 52 एचपी का tractor है, बावन एचपी का, जो कि स्वराज 855 और 3630 सुपर जो tractor आता है बावन एचपी तिरपन एचपी का, उनके कंपटीशन के लिए इस tractor को बनाया गया है। काफ़ी शानदार हैवी और हैवी लोड के कामों के लिए इस tractor को बनाया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। शानदार लुकिंग, यूरो की ब्रांडिंग, नेक्स्ट की ब्रांडिंग दी गई है, Powertrac की ब्रांडिंग काफ़ी अच्छे से दी गई है और नेक्स्ट की ब्रांडिंग आपको गार्ड के ऊपर मिल जाती है। किसान साथियों, ये tractor आपको 52 एचपी 2000 इंजन रेटेड आरपीएम, तीन सिलेंडर, नॉन टर्बो, 2930 सीसी के अंदर आता है, जिसका बोर 101 एमएम और स्ट्रोक 110 एमएम है। काफ़ी अच्छा इंजन है, एवीएल टेक्नोलॉजी का लिक्विड सील्ड इंजन है। कभी भी आपको इसके इंजन में लीक वगैरह होने की समस्या नहीं होने वाली है। किसान साथियों, ये देखिए tractor सिंगल पीस बोनट के साथ आता है, जो कि हाइड्रोलिक जैक की मदद से अपने आप ऊपर उठ जाता है। काफ़ी शानदार एलईडी लाइटिंग दी गई है। आगे आपको 80 केजी का बम्पर कंपनी की तरफ से दिया जा रहा है। फ्रंट टायर आपको सात पचास सोलह के मिलते हैं और डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग इस tractor के अंदर आपको दिया जाता है, balance type double acting power steering. Front axle काफ़ी ज़्यादा हैवी है और नॉन एडजस्टेबल इस tractor के अंदर आपको मिलता है। किसान साथियों, डबल हाइड्रोलिक पंप दिया गया है, पावर स्टीयरिंग का पंप अलग है, हाइड्रोलिक का पंप अलग है और आपको इस tractor के अंदर पावर स्टीयरिंग के लिए सेपरेट ऑयल टैंक मिलता है, मतलब अलग से ऑयल का कंटेनर मिलता है। आपका पावर स्टीयरिंग में पिछले हिस्से का तेल नहीं चलता, उसके लिए अलग से एक बॉक्स दिया गया है। यहाँ पर ये starter motor, hydraulic oil filter और उसके साइड में आपको बैटरी बॉक्स मिल जाता है, साइड में बैटरी रखने के लिए। ये आप देख सकते हैं। इस tractor के अंदर आपको वेट टाइप का एयर क्लीनर मिलता है, जो कि थ्री स्टेज टाइप का है, प्री क्लीनिंग के साथ आता है और काफ़ी बड़ा रेडिएटर आपको इंजन को ठंडा करने के लिए मिल जाता है। किसान साथियों, काफ़ी अच्छा और शानदार tractor Powertrac की तरफ से, एस्कॉर्ट्स कंपनी की तरफ से पेश किया जा रहा है। लगभग सपाट प्लेटफॉर्म है, आप देख सकते हैं। कंफर्ट के मामले में काफ़ी अच्छा है। हीटिंग के गार्ड भी दिए गए हैं, इंजन की गर्मी आपके पैरों तक ना पहुंचे। पीटीओ का लीवर आगे करने पर 540, पीछे करने पर मल्टी स्पीड और रिवर्स पीटीओ में इंगेज हो जाने वाला लीवर आपको लेफ्ट हैंड साइड पे मिल जाता है। साइड शिफ्ट गियर बॉक्स हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं।
किसान साथियों, इसके अंदर आपको हाइड्रोलिक उठने और गिरने की गति को कम या ज़्यादा करने के लिए एक स्विच दिया गया है। हाइड्रोलिक ऊपर उठा के लॉक कर सकते हैं, उसके लिए भी एक स्विच दिया गया है। और एडजस्टेबल सीट मिलती है, आगे और पीछे अपनी सीट को एडजस्ट कर सकते हैं। और स्पीकर लगाने के लिए अलग से कंटेनर या बॉक्स आपको दिए गए हैं। ये देखिए यहाँ पर साइड शिफ्ट गियर लीवर इस Tractor का बिल्कुल साइड में दिया गया है मड गार्ड के। Sensi lift India's number one, काफ़ी अच्छी सेंसिंग Powertrac की तरफ से प्रोवाइड की जाती है। ये देखिए Tractor की शानदार लुकिंग। किसान साथियों, इस Tractor के अंदर आपको पिछले टायर चौदह नौ अट्ठाईस और सोलह नौ अट्ठाईस दोनों ही ऑप्शन किसान भाई को मिल जाते हैं। Tractor के पिछले हिस्से की बात कर लेते हैं, काफ़ी हैवी बनाया गया है हैवी काम के लिए। आप देखिए पीछे से Tractor की लुकिंग एकदम हैवी बनाया गया है। इसकी लिफ्ट कैपेसिटी आपको 2000 किलो एडीडीसी टाइप की कैटेगरी टू की मिलती है, मतलब थ्री पॉइंट लिंकेज वाली। जीरो ग्रीसिंग पॉइंट है, एक भी ग्रीसिंग पॉइंट इसके पिछले एक्सल में दिया हुआ नहीं है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसका पिछला एक्सल इनबोर्ड रिडक्शन टाइप की टेक्नोलॉजी का दिया गया है और इसका पिछला हिस्सा पूरा का पूरा आपको तेल में डूबा हुआ मिलता है। इनबोर्ड रिडक्शन टाइप की टेक्नोलॉजी थोड़ी प्लेनेटरी वगैरह कर देनी चाहिए थी। किसान साथियों, 2000 किलो की लिफ्ट कैपेसिटी है और आपको दोनों ही लिंकों में लिंक लेवलर, लिंक लेवल करने के लिए दिए गए हैं। ये आप देखिए, इस लिंक में भी लगा हुआ है और दूसरी लिंक में भी लिंक लेवलर लगा हुआ है। ये काफ़ी अच्छा फीचर है और हर Tractor में आना चाहिए। तीन सेंसिंग पॉइंट मिलते हैं आपको आपकी जुताई करते समय आपके इम्प्लीमेंट को जो भी हाइड्रोलिक पे लगा हुआ है उसको सेंस करने के लिए आपकी मिट्टी के अनुसार, जिससे आपका जुताई वगैरह काफ़ी अच्छे से हो। डबल क्यूआरसी कपलर या एससीवी वॉल्व इस Tractor के अंदर मिलते हैं, कंपनी फिटेड। और इसका सेपरेट लीवर आपको मिलता है। आप इसमें laser leveller, MB plough, tipping trolley कुछ भी लगाकर आसानी के साथ चला सकते हैं। Double sensing point, sorry double SCV valve हर एक कंपनी को अपने Tractor में अब देना चाहिए। लगभग 45 एचपी से ऊपर के लगभग लगभग सभी ट्रैक्टर्स में ये कंपलसरी होना चाहिए। कुछ कंपनियां अभी भी इसको अलग से चार्ज करके लगवा लगवा रही हैं। किसान साथियों, हिच एडजस्टेबल है, ऊपर से नीचे आप अपने हिच को एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर इसकी पीटीओ की बात की जाए तो इसके अंदर 46 एचपी की 540 आरपीएम वाली 6 स्प्लाइन की पीटीओ लगी हुई है, जो कि अपने 540 आरपीएम 1810 इंजन रेटेड आरपीएम पे प्रोड्यूस करती है। और इस Tractor के अंदर आपको मल्टी स्पीड और रिवर्स पीटीओ का ऑप्शन भी मिल जाता है, मतलब हर गियर में आपको पीटीओ के अलग चक्कर मिलते हैं और रिवर्स गियर डालने पर आपको रिवर्स स्पीड पीटीओ घूमनी शुरू हो जाती है। काफ़ी अच्छा Tractor है, शानदार हैवी बनाया गया है। पाँच साल की स्टैंडर्ड वारंटी कंपनी की तरफ से दी जा रही है। आप देख सकते हैं पाँच साल या पाँच हज़ार घंटे।
किसान साथियों 60 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है, ड्राइविंग व्यू आप देख सकते हैं। केयर बटन के साथ ये Tractor आता है, एस्कॉर्ट्स के लगभग सभी Tractor केयर बटन के साथ आते हैं। ये देखिए इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, क्या शानदार कलर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर का दिया गया है, काफ़ी अच्छा लगा पर्सनली। कुछ एनालॉग और डिजिटल दोनों ही क्लस्टर्स के साथ आपको मिल जाता है। ये आप देखिए, यहाँ पर चारों इंडिकेटर्स एक साथ ऑन करने के लिए लेफ्ट हैंड साइड पे पार्किंग का स्विच दिया गया है। राइट हैंड साइड पे आपको इंडिकेटर्स और हैंड रेस के लीवर दिए गए हैं। किसान साथियों, छोटा स्टीयरिंग व्हील है, काफ़ी कंफर्टेबल, और ये कारों वाली फीलिंग देने के लिए एक छोटा सी एक डिवाइस टाइप लगा हुआ है स्टीयरिंग व्हील के ऊपर। नीचे डैशबोर्ड पे आप देख सकते हैं आपको horn, lower beam, upper beam, 12 volt DC mobile charging port left hand side पे मिलते हैं और राइट हैंड साइड पे आपको की सॉकेट, स्टॉपिंग स्विच और लाइटिंग के स्विचेस मिल जाते हैं। किसान साथियों, अगर इसके क्लच की बात की जाए तो ये इसका मेन क्लच है आपके Tractor को रोकने के लिए। हीटिंग के गार्ड दिए गए हैं काफ़ी अच्छे से। ये वेट टाइप का, डायफ्राम टाइप का क्लच है। इस Tractor के अंदर आपको डबल क्लच का ऑप्शन मिलता है, मतलब पीटीओ का जो क्लच है वो आपको सेपरेट क्लच मिलता है अलग से, जो काफ़ी अच्छी बात है। लो हाई मीडियम के साथ साइड शिफ्ट गियर है, फुल कांस्टेंट मैश टेक्नोलॉजी के साथ, मतलब 12 गियर आगे जाने के लिए, 3 गियर पीछे जाने के लिए। काफ़ी अच्छी ये चीज़ मुझे Powertrac ने जो नेक्स्ट सीरीज़ के अंदर लॉन्च किया है, ये काफ़ी अच्छी लगी। ये देखिए पीटीओ लीवर के इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं। ये है इसका पीटीओ लीवर, आगे करने पर 540 और पीछे करने पर मल्टी स्पीड और रिवर्स पीटीओ में इंगेज हो जाता है। ये देखिए आप गियर लीवर्स की जो पोजीशन है वो काफ़ी अच्छी जगह दी गई है। ये है पीटीओ का अलग से इंडिपेंडेंट या सेपरेट क्लच आप कह लीजिए। काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया है Powertrac ने अपनी नेक्स्ट सीरीज़ के अंदर। डबल क्लच होना चाहिए Tractor के अंदर, पीटीओ वाला अलग क्लच। यहाँ पर कुछ एडिशनल डिटेल दी गई है, आप वीडियो को पॉज करके आसानी के साथ अधिक जानकारी ले सकते हैं। किसान साथियों, ये देखिए दूसरी तरफ से भी हीटिंग का गार्ड लगा हुआ है, जो इंजन की गर्मी आपके पैरों तक ना पहुंचे। इसके अंदर आपको तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक मिलते हैं, multi plate oil immersed disc brake. और ये है इसका main gear lever one two three four reverse. मैंने आपको जैसा कि बताया, 12 गियर आगे जाने के लिए, 3 गियर पीछे जाने के लिए, लो हाई मीडियम स्पीड्स के साथ फुल कांस्टेंट मैश टेक्नोलॉजी है और साइड शिफ्ट काफ़ी अच्छी पोजीशन में गियर लीवर्स दिए गए हैं और काफ़ी अच्छा और काफ़ी कंफर्टेबल Tractor ये मुझे लगा ऊपर बैठने के बाद। किसान साथियों, ये है इसका पोजीशन कंट्रोल और ड्राफ्ट कंट्रोल का लीवर, इसकी 2000 किलो की लिफ्ट कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए। ये आप देखिए राइट हैंड साइड पे दिए गए हैं आपकी।
तो साथियों, आप बताइए, ये Tractor 855 छत्तीस तीस टी एक्स सुपर प्लस को टक्कर दे सकता है या नहीं? इसके features आपको कैसे लगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। इस Tractor की प्राइस सात लाख पच्चीस हज़ार रखी गई है डिस्ट्रिक्ट अमरोहा, जोया Powertrac की एजेंसी पर। आप डीलर से आकर कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको ये Tractor में आप इंटरेस्टेड हो तो। किसान साथियों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।